तो यहाँ पर दोस्तों है क्या कि शुरू करते हैं कि आप लोगों ने इतने सारे कमेंट पूछे आ, ये वाली वीडियो में। देखो ये वाली जो वीडियो है आप लोगों ने पूछा, तो मैंने फाइनली सोचा कि चलो भाई कि Patliputra University admission in college step by step online fee payment registration मैंने बताया था। इसमें बताया था किस तरह से आपको स्टूडेंट लॉगिन करनी है और किसी का यहाँ पर लिख रहा है रेफरेंस नंबर मांग रहा है, तो भाई किसी का कुछ मांग रहा है, कुछ मांग रहा है, तो भाई क्या करे। किसी किसी कॉलेज में ट्वेल्थ ही दिखा रहा है, अभी तक ग्रेजुएशन अभी आया नहीं, तो भाई क्या करे। तो कुल मिलाकर देखो यहाँ पर मैं आप लोगों का सुबह सुबह एक बंदे का मैंने पेमेंट किया था S D H M college के लिए चार हज़ार दो सौ दो रुपये। यहाँ देखो सबूत सा दिखा रहा हूँ, इस वीडियो में मैंने पूरी तरीके से बता भी दिया आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं आप लोग के सामने में ये देखिएगा कि कुछ क्वेश्चन जो कि आप लोग सबसे अधिक पूछे। तो यहाँ सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे राधे गिनी जी का, सर पुराना जाति प्रमाण पत्र है तो नहीं होगा, जाति थोड़ा थोड़े बदलता है। आप देखो इनका ये क्या नाम है कि भाई मेरे पास दो से तीन साल पुराना जाति प्रमाण पत्र है, मेरा जाति चेंज हुआ नहीं। तो अब देखिए दोस्तों जाति चेंज होने से इनका मतलब नहीं है, यहाँ मतलब है कि आपका कोई भी जो होता है कास्ट सर्टिफिकेट वो आपका एक साल से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए, नियम कानून होता है। तो अगर इतना नहीं पता तो फिर गलती आपकी है, तो ये आप करवा लीजिए। अब देखिए यहाँ पर एक बंदे का यहाँ पर कमेंट है, सर ए एन कॉलेज में बीए ऑनर्स हिस्ट्री के, के लिए कितना फी लग रहा है एडमिशन के time total, sir please reply में। देखो इस टॉपिक पर हम वीडियो बना दिए हैं और आप लोग को आई बटन पर अवेलेबल है। अगर आप लोग को देखनी है कि भाई कौन से कॉलेज में कौन से कोर्स के लिए कितना अवेलेबल है, कितना कितना फी लगता है, तो देखो यहाँ पर आप लोग को मैं यहाँ पर आई बटन पर लिंक दे देता हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, जाके आप देख लीजिएगा। अब आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कि एक बंदे ने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फनी से कमेंट किया था कि sir B H U entrance exam में मैं जा रहा हूँ देने, अगर बाय बाय the way किसी वजह से बी एच यू मेरा हो जाता है तो और क्या मैं इधर ए एन कॉलेज में एडमिशन लेता। इस बंदे ने मुझे फ़ोन भी किया था, ठीक है, पाँच मिनट दस मिनट बात भी किया था इनसे। तो यहाँ पर यहाँ कहना है, मैं देखो मैं बताता हूँ सिंपल से फंडा कि एक्चुअली में आपका एडमिशन अभी कहीं भी हो सकता है। जब तक आप एडमिशन लेते हो, अभी लेते हो, तो अभी आपको जो अपलोड करनी है डॉक्यूमेंट वो आपको फोटो कॉपी देनी है या फिर आप लोग को देनी है ओरिजिनल का फोटो मतलब स्कैन कर देनी है। अगर आपका बी एच यू में होता है तो बी एच यू अप्लाई कर लो, मतलब वहाँ एडमिशन ले लो, इधर छोड़ देना, क्योंकि आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कोई भी कहीं अभी नहीं मांग रहा है, बस आपको फोटो स्कैन का मांगा जा रहा है। समझ रहे मेरी बात? कहीं भी अप्लाई ले लो, लेकिन जो अप्लाई अभी किए हो वो पैसा आपका बर्बाद जाएगा। अब देखो यहाँ पर जो है नेक्स्ट कमेंट है कि रजिस्ट्रेशन स्लिप कॉलेज में मिलेगा। देखो ये बिल्कुल गलत है, ये ये हमेशा ऑनलाइन मिलता है, ठीक है। ये जो आप एडमिशन जब ले लोगे, पेमेंट वेमेंट कर दोगे, तो उसके कुछ दिन के बाद में आपका होगा रजिस्ट्रेशन एक साथ ही।
ठीक, तो यहाँ पर जो है सो वो जो है सो आपका हो जाएगा तब, मतलब ये आपको ऑनलाइन ही मतलब ले लेनी है, ये स्लिप नहीं मिलती है। अब देखो एक बंदे ने तो इतना हद कर दिया है दोस्तों, मैं बताता हूँ क्या किया क्या कि एक बंदे ने मुझे बात किया, सबसे पहले उन्होंने फ़ोन उठाया, ठीक है, सबसे पहले उन्होंने व्हाट्सएप पर कहा सर प्लीज़ सर मुझसे बात कीजिए, मुझसे बात कीजिए, मैंने बात किया, कुल मिलाकर पंद्रह मिनट में समय किल किया उसने। इसे दोस्तों मैं फ़ोन पिक अपने पिकअप किसी का नहीं करता हूँ। वो क्या कह रहा है कि सर मेरा जो है सिक्सटी नाइन परसेंट था या इंटर में, लेकिन मैंने अच्छे कॉलेज के चक्कर में सेवेंटी वन परसेंट डाल दिया फॉर्म भरने में, और सुधार पाए सर अब कैसे सुधरेगा? अब मुझे बता भाई, तू सिक्सटी नाइन परसेंट तू डाला यहाँ पर जब था तो सेवेंटी वन तुम डाला क्यों? कह क्या रहा है कि साइबर कैफे वाला डलवा दिया। ये साइबर कैफे वाला इतना बेवकूफ़ नहीं होता है, आपने लालच के चक्कर में सेवेंटी वन परसेंट यहाँ पर डाल दिया। ये सेवेंटी वन परसेंट कहाँ से लाओगे, तीन परसेंट कहाँ से बढ़ाओगे, दो परसेंट एक्स्ट्रा? तो ऐसा गलती किए हो तो सुधार करवा लो, फिर बाद में कहोगे आप ही लोग सर मेरा गलती हो गया। ऐसा होता है भाई, तो आपका जिंदगी भर ऐसा हो जाएगा। फिर क्या कहता है वो सर सुधार कैसे करवाए, तो सुधार करने जाकर पाटलिपुत्र दौड़ो, कोई ठीक नहीं है। जब पाटलिपुत्र चीख चीख के बोल रही थी कि भाई कर लो कर लो कर लो, आप लोग बात तो मानने वाले हो नहीं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे एक बंदे कमेंट है कि स्लाइड अप का ऑप्शन एडमिशन लेने के बाद नहीं मिलेगा या फिर बिना एडमिशन लिए स्लाइड अप कर सकते हैं। अब जो स्लाइड अप जो है एक्चुअली मैं वो बताता हूँ, समझा देता हूँ। जैसे ही कि वहाँ पर हुआ कॉलेज सिलेक्टेड, उसके बगल में स्लाइड अप का ऑप्शन आएगा, आएगा ये पाटलिपुत्रा कह रहा है, लेकिन कब आएगा ये पाटलिपुत्रा ने अभी तक कोई भी यहाँ पर ऑफिशियल अपडेट नहीं दी है। और ना तो ये कहीं कि भाई स्लाइड अप इस पर देंगे या फिर नहीं देंगे। एक्चुअली दोस्तों वहाँ पर है क्या कि जो स्लाइड अप को जो ऑप्शन दिया हुआ है वो इसलिए रहता है ताकि अगर आपको ये कॉलेज पसंद नहीं है तो आप कोई दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, मतलब वहाँ पर सेकेंड मेरिट लिस्ट में आपकी दूसरे कॉलेज जो है दूसरा चॉइस वो आ जाएगी। अब देखो, अब आते हैं यहाँ दूसरा, दूसरा अपडेट है फ्रेंड्स, दूसरा अपडेट है यहाँ पर देखिएगा सर बीडी कॉलेज में कितना फी लगेगा। मैंने पहले कहा भाई फी के लिए भाई भाई तू छोड़ो, फी सब ये सब हटाओ, मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ। अब देखो मैं इंपॉर्टेंट कमेंट लेता हूँ, देख लेता हूँ सर इंपॉर्टेंट ढेर सारे कमेंट आए हुए हैं। हाँ ये देखो ये बंदे कमेंट है कि sir I don't have domicile certificate, I am from UP, then I get admission और नॉट, प्लीज हेल्प। देखो सबसे पहली बात कि आपको ये तो चाहिए ही, हर हालत में आपके पास आवासीय तो चाहिए ही, अगर नहीं है तो भाई व्यवस्था कर लो, क्योंकि ये सब ब्लॉक में आपके आसपास बनता होगा, है ना। यहाँ पर सारा रारा जी जो भी नाम है आपका, तो वो ब्लॉक में आसपास बनता होगा, पता कर लीजिए, आप बनवा लीजिए, ठीक है। अभी कोविड नाइन्टीन फैला हुआ है लेकिन ऑफिस अभी भी खुला पड़ा है, ठीक है, तो पहले बनवा लीजिए तब अप्लाई कीजिएगा, वो आपके लिए बेस्ट होगा। अब देखो इस बंदे ने कमेंट किया था कि सर कॉलेज ऑफ कॉमर्स का वेबसाइट कब खुलेगा एडमिशन के लिए, अब इनको एडमिशन करवाना है। ये कह रहे हैं सर कॉलेज ऑफ कॉमर्स, तो एक्चुअली में क्या है कि वहाँ जब जाओगे तो वहाँ ट्वेल्थ दिखाएगा आप लोग को, ठीक है, वहाँ अभी तक भी आप लोग को ट्वेल्थ ही दिखा रहा है। तो अब इसमें करना क्या है आप लोग को बता दूं, आप लोग एक्चुअली में दे मैं दिखाया था एक मिनट, ठीक है। तो यहाँ देखिए मैं बता देता हूँ कि वो जो है सब हो जाएगा, खुल जाएगा, भाई थोड़ा वेट कर लो, तो ऑटोमेटिक वो सब का सब ठीक आपको कर दिया जाएगा।
अब आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट कॉलेज है, देखिएगा कि एडमिशन लेने के बाद 15 डेज से पहले कॉलेज जाना पड़ेगा डॉक्यूमेंट लेके सर। अब देखिए ये तो आपको मतलब कि 15 देखो है क्या कि अगर एडमिशन ले लोगे सब कुछ अब अपलोड कर दोगे, अपलोड करने के बाद आपको कुछ दिन के 15 दिन के बाद में जानी है कॉलेज, और कॉलेज में अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाना, अगर नहीं करवाओगे तो फिर एडमिशन आपकी कैंसिल हो जाएगी। तो ये 15 दिन के बाद करना है और इसके लिए पाटलिपुत्रा नोटिस जारी कर देगी, इसके लिए अभी से ही परेशान होने की जरूरत नहीं है, है ना छोटू। अब आता है यहाँ पर नेक्स्ट कमेंट, तो नेक्स्ट कमेंट देख लो भाई, एक ही बंदे ने कितना कमेंट किया, आ, ये देख ले रहा हूँ, पता नहीं कौन सा कमेंट है। हाँ कि सर बीसीए का, भाई बीसीए का भी छोड़ दो तुम। अब आते हैं यहाँ से देख लो कमेंट आते हैं। अब देखो यहाँ पे एक कमेंट है एक बंदे का कि सर मुझे कॉलेज ऑफ कॉमर्स में एडमिशन लेना है, बट मुझे जो है यहाँ पर एक दिक्कत हो रही है। दिक्कत यहाँ पर ये हो रही है भाई मुझे यहाँ पर कि कन्या महाविद्यालय बिहटा में महि-, महिला मुझे समझ में नहीं आ रहा है और मैं क्या करूँ, एडमिशन लूँ या फिर वेट करूँ इसका। अब देखिए मैं इस बंदे को एक ही बात बोलूँगा कि भाई अगर इसमें आप सक्षम हो तो एडमिशन लो, अगर नहीं है स्लाइड अप कर दो, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन और मैं लेता हूँ, उठाता हूँ मैं, देखो अरे मैं रेंडमली क्वेश्चन उठा देता हूँ। हाँ ये देखो ये बंदा कमेंट किया था, बहुत इंपॉर्टेंट सर बीडी कॉलेज में रेफरेंस नंबर मांग रहा है, यूजर आईडी डालने से नहीं हो रहा है। अब देखो जो बीडी कॉलेज है उसमें या फिर जेजी कॉलेज हिलसा या फिर इस सब में रेफरेंस नंबर मांग रहा है। रेफरेंस नंबर वो होता है कि 20 आपका देखो आपका होगा एक आईडी twenty G zero zero eight three, twenty G zero zero five three four one इस टाइप का, वही आपका रेफरेंस नंबर है। और इसके लिए दोस्तों बीडी कॉलेज ने जारी भी कर दी थी अपना और बता भी दी थी। अगर आप मुझे फॉलो करते हैं, आप मैं बार बोलता हूँ कि मैंने इंस्टाग्राम फॉलो करो, मैंने इंस्टाग्राम पर सुबह सुबह ही बता दिया भाई कि ऐसा ही प्रॉब्लम आपको आ सकती है, और मैंने एक लिस्ट दी है, जाके वहाँ पर अपना रेफरेंस नंबर देख लो आप लोग। ये जो लिस्ट है मेरे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल, अगर देखनी है तो मैं उसका लिंक दे रहा हूँ टेलीग्राम चैनल का, जाकर वहाँ मुझे फॉलो करना, या फिर जाकर टेलीग्राम पर at the rate educational R K point search करना, आपको मेरा चैनल का लोगो मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आते हैं, देखो इस एक बंदे का कहना है कि सर एएम कॉलेज में गए अप्लाई करने तो वहाँ इनवैलिड बता, देखो दोस्तों मेरा ही बता रहा है इनवैलिड। एक्चुअली में यहाँ पर है क्या कि जो भी जो लोग हैं वो सब क्या कर रहे हैं, अभी तक patliputra University की तरफ जो भी कॉलेज है वो सब अभी तक अपडेट नहीं किए, वो सब इंटर वाला एडमिशन को ही अपडेट कर रहे हैं। इसका नहीं किया तो भाई थोड़ा समय दो, है ना, कल शाम तक सब कुछ ठीक हो जाएगा, आप लोग का इन्वाइट नहीं बताएगा, थोड़ा समय दो, थोड़ा टाइम दो, वो ठीक हो जाएगा। अभी भी इन्वाइट बता रहा हूँ, जब मैं जानता हूँ क्यों बता रहा है। अब आते हैं यहाँ पर, अब देखो एक बंदे का यहाँ का ये कहना कि सर इस मेरिट लिस्ट में मेरा केमिस्ट्री से आया है और मुझे फिजिक्स से लेना है, क्या करूँ। अब देखिए सबसे पहली बार केमिस्ट्री ऑनर्स में अप्लाई की हो तो केमिस्ट्री ऑनर्स का ही तो आएगा ना, फिजिक्स थोड़ी ना आएगा। अब तो चेंज होने से रहा, तो अगर आप सोचे हैं तो शुरू में ही आप वहाँ पर चेंज कर देते हैं ना, अभी से आप चेंज थोड़ी ना होगा आपका। इस बात को थोड़ा ख्याल रखिए आप लोग।
ठीक है, अब चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट। तो फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट दीजिए कि सर स्लाइड अप कब आएगा, उस पर वीडियो बनाइए। देखो स्लाइड अप जो आता है कम से कम उसमें तीन दिन चार दिन समय लगता है, और पाटलिपुत्रा इसके लिए मतलब लिस्ट जारी कर देती है। तो जब आएगा मैं ऑफिशियल मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है, उसके लिए चिंता करने की कोई बात आप लोग को है नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर बंदा कह रहा है कि सर आपने अपना कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर जो है, जाओ मेरे इंस्टाग्राम पर, वहाँ मेरे बायो में अवेलेबल जाकर देख लो और जाकर मैसेज कर लो या फिर बातचीत कर सकते हो। ठीक दोस्तों, चलो और देखते हैं यहाँ पर रैंडमली कमेंट उठाते हैं कि ये कमेंट है। सर स्लाइड अप कैसे करें? देखो स्लाइड अप करने के लिए मैं वीडियो ऑलरेडी बना दिया हूँ, चिंता मत कीजिए। अगर स्लाइड अप करने नहीं आता है, देखो मैं आपको यहाँ पर आई बटन पर ऑप्शन दे रहा हूँ, स्लाइड अप कैसे करें, फुल वीडियो प्रोसेस जाके वहाँ पर देख लेना। चलो आगे देखते हैं, आओगे देख लेते हैं। भाई बहुत सारा कॉलेज है, पता नहीं कितना सारे कमेंट लोग कर बैठे हैं। सर अभी एडमिशन नहीं हो रहा है टीपीएस कॉलेज में। हाँ जी जानता हूँ, बिल्कुल नहीं हो रहा है, बहुत सारे ऐसे कॉलेज जहाँ पर अभी भी एडमिशन नहीं हो रहा है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर जितने भी कमेंट थे रैंडमली मैं आप लोग को उठा उठा कर बता दिया। अब देखिए मैं आपको अपने इस बेसिस पर कुछ मैं टिप्स बताता हूँ। देखिए दोस्तों अभी क्या है, जो कुछ कॉलेज है उस कॉलेज में कुछ कॉलेज में अभी आपको नहीं खुल के आ रहा होगा, मैं जानता हूँ। एक्चुअली ये, ये खुल के क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि दोस्तों एक्चुअली में यहाँ पर कारण यहाँ पर ये है कि जो कॉलेज वाले हैं वो इंटर का एडमिशन अभी तक ले रहे थे और इंटर वाले रेफरेंस नंबर डालने पर वो लोग खुल रहा है। तो आप लोग का जो है न्यू वाली चीज़ है, तो वो न्यू में थोड़ा समय दो भाई, आज का समय दे दो, कल शाम तक, ठीक है, आज नहीं कल शाम तक आप लोग का अपडेट हो जाएगा, फिर कल शाम से ठीक से पेमेंट कर देना, ठीक है। ये मानता हूँ थोड़ा स्लो प्रोसेस है, लेकिन क्या करोगे, थोड़ा मजबूरी समझोगे, कल तक थोड़ा समय दे दो, बिहार है, ठीक है ना। अब देखो जिन लोगों का कॉलेज पसंद नहीं है, जिनको स्लाइड अप करना है, तो उसके लिए एक दो दिन ठहर जाओ, पाटलिपुत्रा का लिए कुछ नोटिस आने दो, जब आएगा तो मैं आप लोग को बता दूंगा, दो दिन तीन दिन समय दो, ठीक है। जो कॉलेज पसंद नहीं वो अप्लाई मत करो। और जिनको उम्मीद है भाई कि हमको अच्छा कॉलेज में हो जाएगा सेकंड लिस्ट में, तो वो फर्स्ट लिस्ट में एडमिशन मत लो, ठीक, थोड़ा रुक जाओ। और ये सुनने में ये भी आया है मुझे अंदर की बात कि भाई इस बार स्लाइड अप का ऑप्शन नहीं देगी पाटलिपुत्रा, लेकिन ऑफिशियल खबर नहीं है, ये ऑफिशियल खबर नहीं है, तो इसको कहना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो बस यार वीडियो में यही था, और आशा करता हूँ वीडियो पसंद में आई होगी दोस्तों। और जाकर अगर ये वाली वीडियो जो जाकर जरूर देख लेना, ये वाली वीडियो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। इसका जाओ तो मैं देखो इसका भी लिंक देता हूँ बटन पर, यहाँ पर देखो लिंक आ गया होगा, जाके कर देना। तो बस यही था वीडियो में, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, ठीक है, वीडियो को अभी कभी लाइक करो। देखो यहाँ से आना और यहाँ से ये वीडियो को यहाँ पर लाइक कर देना, कोई भी वीडियो जो, जो मैं देख रहा हूँ यहाँ पर लाइक कर देना। और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो यहाँ से सब्सक्राइब क्लिक कर देना, और यहाँ देखो जो घंटे वाले बेल आइकन है उसे घंटे वाले क्लिक क्लिक करके यहाँ पर ऑल पर क्लिक कर देना, तभी मेरे पास आपको सब नोटिफिकेशन मिलेगी, ठीक है दोस्तों। तो मैं रोशन चलिए विदा, तब तक धन्यवाद, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं इस वीडियो में, धन्यवाद।